नमस्कार वेल्कम दू स्टडी आई क्यों मैंगोब रशान दवर नाव जैसे आप लोग जानते हैं भारत के पास रश्यन मेड एस फोर हंड़ेड मिसाइल डिफैन सिस्टम है पाकिस्तान इसको लेकर बहुत ज़रा चिंते थे और रीसेंटली देखिए पाकिस्तान ने एक र वेटरी एस फॉर हंड़ेड मिसाल डिफैन सिस्टम की पाकिस्तान को भी मिल जाये बट रश्या ने क्लियरली ये कह दिया था कि जो वैपन ये इंडिया को सेल करेंगे सेम टू सेम वैपन पाकिस्तान को सेल नहीं कर सकते दिस विल वी रॉंग तो पाकिस्तान ने अब फिर 350 क्या लिटरली ये S-400 से कुछ कमजोर missile defense system है जी हाँ बिलकुल ये S-400 missile defense system का एक predecessor है उससे काफी कमजोर है एक medium range surface to air missile defense system है जो missiles को या aircrafts को destroy कर सकता है और पाकिस्तान चाता है कि रश्या sell कर दे इसे to पाकिस्तान इसके लिए काफी high level पर बात्चीच चल रही है बिवीन पाकि मैं आपको ये बदा दू आज के समय जो Russian Federation है ये कैसा country है जो काफी हद तक desperate भी है business के लिए बहुत सारे countries है जो एक time पर Russia से weapons purchase करते थे अब US और Europe के दबाव में ऐसा नहीं कर पाएंगे हम अपने खुद के प्यारे भारत को भी देख ले हम लोग बिलकुल पुराने जो हमा चार-पात सालों में कोई नया order Russia को नई दिया है weapons के लिए जो भी projects है वो ऐसे ही है जहां पर Russia इंडिया में कुछ manufacture करेगा या फिर joint manufacturing है जिसका agreement बहुत पहले हो चुका है तो Russia को constantly नए गरहाग चाहिए नए customers चाहिए और interesting बात मैं आपको ये बदाता हूँ आज से कुछ महीने पहले रश्या ने पाकिस्तान को surveillance drone, attack drone नहीं जासूसी करने वाले जो drones होते हैं surveillance drones ये बेचे थे इन drones का नाम सुनके आप हस पढ़ेंगे इन drones का नाम भी है S350 ये drone है ये missile driven system नहीं है मगर रश्या की एक company ने S350 नाम के जो ये drones है ये बनाए है जो आज के समय बेलारूस उसके लावा Syria के कई groups और even Middle East में बाकी countries भी use करती है पाकिस्तान को भी ये drones बेचे गए हैं और interesting बात देखिए पाकिस्तान इन drones का इस्तवाल करता है भारत की border पर निगरानी रखने के लिए या फिर spying करने के लिए आप कह लीजिए तो Russia again आपको समझना कि ये एक ऐसा देश है जिस पर 21,000 sanctions लगे हुए हैं दुनिया में आप history पढ़ लीजिए कोई भी एक ऐसा देश नहीं है जिस पर इतने sanctions लगाए गए हैं जितना Russia पर लगाए हैं तो Russia एक बार को आकर Chinese Yuan के लालश में क्योंके पाकिस्तान के पास Chinese Yuan बहुत सारे हैं और Pakistan इस काफी पुराना variant S-350 missile defense system हो सकता है अगर मैं यहाँ पर यह नहीं कह रहा कि Russia मान जाएगा बट एक possibility आपको यह लिखती है पाकिस्तान की तरफ से भी उच्सा और काफी अतक आप कह लिजे excitement इसलिए है क्योंके पाकिस्तान भी जानता है कि Russia के पास जादा options है नहीं और एक ब पुराने ही मिलेंगे ना मुझे बता यहाँ पर आपका एक सवाल यह भी आ सकता है मगर आज से पहले ना हमने S-350 missile defense system का नाम ही नहीं सुनाता हमको लगता था कि S-300 है उसके बाद S-400 है जो इंडिया के पास है और फिर रश्या बना रहा है S-500 यह 50 कहां से आ गया बीच में intense हो गई थी और रश्या को बहुत सारे missile defense system चाहिए थे क्योंकि युक्रेन लगातार drone भेज रहा था रश्या की धरती पर उस वक्त रश्या की जो defense companies है इन्होंने डेवलप किया S-350 missile defense system यह S-300 missile defense system का एक upgraded variant है और यह interesting बात देखिए S-400 missile defense system का जो एक missile है 9M96 missile वो यूज करता है और वैसे आप अगर देखो इसकी जो range है यह S-400 missile defense system से बहुत कम है maximum range है इसकी 120 km मगर पाकिस्तान को यह attractive इसलिए लगता है क्योंकि यह battle tested है रश्या ने S-350 missile defense system को युक्रेन के अगेंस्ट extensively use किया है और इसलिए पाकिस्तान मानता है कि रश्या ने सिंस यह recently ही produce किये है 2019 2020 के आसपास तो perhaps यह लोग इनको purchase कर सकते हैं और आप अगर पाकिस्तान के perspective से देखो न तो इनके लिए काफी फायदेगा सोधा होगा अगर इनको S-350 missile defense system मिल जाता है क्योंकि currently इनकी जो missile defense systems की layers है कि कितने आप systems use करते हो अपने देश को बचाने के लिए incoming missiles से या aircraft से तो य HQ 9P यह Chinese made है long range surface to air missile defense system है long range कहने को ही है 125 km की रेंज है और पाकिस्तान के इंटर्नल ही आप देखोगे काफी बार रिपोर्ट आ चुकी है कि यह इतना बढ़िया काम करता नहीं है पाकिस्तान डस नॉट फील confident on HQ 9P फिर अफकोर्स Chinese made LY ATV हैं के पास जिसकी रेंज सिर्थ 40 km क आसपास है उसके नीचे आप जाओगे तो पाकिस्तान मेड इनके पास जो अंजा सीरीज मैन पैट्स है जिनकी रेंज बहुत ज़रा कम है बस 5 से लेकर 6 km इनके पास HQ 7 है यह भी Chinese made है आठ से लेकर 5 km की इसकी रेंज है वो भी slow moving targets के लिए यह दोनों जो है इनको pretty much आप useless ही layer 4 है actual layers मैं उसको 2 या देड के आसपास ही मानूंगा तो इसलिए पाकिस्तान desperately चाता है कि जो यह latest S 350 है यह इनको मिल जाए और अगर यहाँ पे आपका सवाल है कि क्या genuinely ऐसा हो सकता है I mean really क्या Russia ऐसा करेगा देगी again it will take time India obviously अपनी तरफ से pressure exert करेगा Russia पे के ऐसी सेल वो पाक सिस्टम को यूज करने वाले जो सिस्टम्स हैं बाकी एर डिफेंस सिस्टम्स यह भी नहीं बेचने चाहिए इंडिया के अनवी कंट्रीज को बट अट दे सेम टाइम याद रखेगा रशिया ने S-400 मिसाल डिफेंस सिस्टम बेचा है चाइना को और साथी साथ भारत को भी बेचा है तो आज के समय रशियन फेडरेशन एक ऐसा देश है that is constantly looking for business और इसलिए मैं इस news को इन reports को lightly नहीं लूँगा इनको constantly follow करते हैं कुछ updates आती हैं in the future तो मैं आपके लिए बाद वीजा फ्री arrangement कर दिया है Indian tourist का ये country कह रहा है कि Indian tourist बिलकुल visa के विना हमारे देश में एंटर कर सकते हैं ये arrangement पहले कुछ महीनों के लिए था मगर अब इसको permanent कर दिया गया है तो बताइए किस country ने recent ये किया है ये हैं आप आपकी options वियतनाम, मलेशिया, चाइना या थाइल आपके लिए courses हैं for various examinations जो आप purchase कर सकते है studyiq.com पे simply आपको करना क्या है comment section में जाएए यहाँ पे आपको मिलेगा ये link इस link पर करिए click और यहाँ पे आप studyiq की website पे पहुँच जाएंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आप studyiq के logo पे click करेंगे आप various courses कर सकते हैं purchase that are offered by studyiq. जो studyiq का fast track foundation batch है ये आपकी काफी help करेगा for the upcoming UPSC examination उसके इलावा SSC bank various exams के courses यहाँ पे आपको मिलेंगे that you can purchase but जो यहाँ पे price लिखा है never pay this price simply यहाँ पर code use करिये PD10 और prices अपने आप गिरना शुरू हो जाएंगे you will be able to save a lot of money so use the code PD10 and save money. इसी note के साथ यह है वीड watch over you.